धार्मिक और सामाजिक बातों में कसम, सौगंध या शपथ के बड़े गहरे मायने होते हैं। बात बात पर कसम खाने वालों के साथ ये लेख उन लोगों के लिए पढ़ना जरूरी है जो अक्सर कसम तोड़ देते हैं या झूठी कसम खाते हैं। कसम कहें या सौगंध या शपथ, भारत में प्राचीन काल से ही इसकी परंपरा और विशेष महत्व रहा है। लोग युगों युगों से कसम लेते और देते आ रहे हैं। सतयुग से लेकर कलयुग तक ये परंपरा लगातार जारी है। राजा हरिश्चंद्र से लेकर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम तक और द्वापर युग में भीष्म पितामह से लेकर भगवान कृष्ण तक सौगंध लेने के कई बड़े और मशहूर घटनाक्रम इस भारत की पवित्र भूमि में सामने आ चुके हैं। मैया यशोदा और भगवान कृष्ण की कस्में तो दुनिया भर के लोगों के लिए मिसाल हैं कि कैसे कृष्ण अपने बचपन में खुद को निर्दोष साबित करने के लिए कसम खाया करते थे और दूसरी ओर यशोदा मां भी पुत्र को अपनी कसम देकर उनसे ज्यादा शैतानी न करने का वचन लेती थीं। कसम का प्रयोग प्राचीन भारत में अक्सर एक दूसरे के प्रति प्यार और चिंता जताने के लिए किया जाता था, पर समय के बदलते दौर में कसम का प्रयोग भी बदल गया है। दरअसल कसम वो परंपरा होती है जो तोड़ी ना जाए। वहीं बात बात में कसम खाना या सौगंध उठाना अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि ऐसा करने वालों पर लोग भरोसा नहीं करते। कसम एक पवित्र आचरण और परंपरा है जिसे पूरा करने से आपका कल्याण होता है। भारत में कस्में देना और खाना आज भी लोगों में प्रचलित है। लोग आज भी बहुत सारे लोग खुद को निर्दोष व दूसरों को गलत बताने के लिए कस्मों का सहारा लेते हैं। कसम खाने के पीछे मुख्य कारण अपनी सत्यता को दूसरों को समझाना और दूसरों की सच्चाई को जानना होता है। कसम के प्रकार भारतीय समाज में आज भी कुछ कस्में इस प्रकार से है, जैसे बच्चों, पति पत्नी, माता पिता या किसी खास रिश्ते की कसम देना या लेना, जैसे तुम्हें तुम्हारे बच्चों की कसम है। इस मामले में अक्सर यह कहा जाता है कि मैं अपनी मां की कसम खाता हूं, तो बहुत से लोग अक्सर गंगा मैया की कसम, रोजी रोटी की कसम खाते और देते हैं। 1980 और 1990 के दशक तक पैदा हुए बच्चों ने तो विद्या मैया की कसम भी खाई होगी। Jhuthi kasam khane ke nuksaan. गर्ग संहिता और विष्णु पुराण के मुताबिक झूठी कसम खाने या कसम तोड़ देने से जिसने कसम खाई है और जिसकी कसम खाई गई है उन दोनों को हानि होती है। जो कसम तोड़ता है या किसी की झूठी कसम खाता है उसके सम्मान में कमी आती है। वहीं जिस इंसान की कसम खाई जाती है या जिसकी झूठी कसम खाकर तोड़ी गई है, तो ऐसा होने पर देखा गया है कि उस इंसान के स्वास्थ्य और आयु की हानि होती है। कई बार जिस इंसान की कसम खाई गई थी वह बहुत ज्यादा बीमार हो जाता है। कसम तोड़ने या झूठी कसम खाने का प्रभाव इंसान की कुंडली में बैठे ग्रहों के हिसाब से पड़ता है।
ऐसे में आपको कभी भी कसम का दुरुपयोग करके अपने और अपनों का जीवन खतरे में नहीं डालना चाहिए। साथ ही आपको हमेशा सच बोलना चाहिए और अपने बच्चों को भी सिखाना।
ज्योतिष हाँ।
शास्त्र में हर ग्रह राशि व नक्षत्र के वृक्षों के बारे में विस्तार से बताया गया है, जिन्हें लगाने से कई फायदे होते हैं। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में कोई ग्रह कमजोर या बाधक है तो उसे शांत करने के लिए पूजा पाठ की बात कही जाती है। इसके अलावा घर में उपाय के तौर पर विशेष वृक्ष या पौधे लगाने के लिए भी जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पेड़ लगाने से न केवल ग्रह दोष शांत होते हैं, बल्कि जैसे जैसे पौधा बढ़ता है उस व्यक्ति को उतना ही अधिक उसका लाभ मिलता है। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं किस ग्रह के लिए कौन सा पौधा अपने घर में लगाना चाहिए। इस बारे में जानकारी दे रहे हैं छतरपुर निवासी ज्योतिष आचार्य पंडित धीरेन्द्र कृष्णा शास्त्री जी। पीपल का पेड़। अगर आपकी कुंडली में सूर्य ग्रह कमजोर है या इसके नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन पर देखने को मिल रहे हैं तो आपको अपने घर में पीपल और आम का पेड़ लगाना चाहिए और उसकी पूजा करनी चाहिए। इससे आपको सूर्य से जुड़े दोषों से मुक्ति मिल सकती है और आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी हो सकती है। साथ ही बहुत से लोगों का यह भी मानना होता है कि पीपल के पेड़ पर भूतों का वास होता है और इसको घर पर नहीं लगाना चाहिए। तो आपको बता दें कि ये सब झूठी बातें हैं, क्योंकि गीता में खुद भगवान कृष्ण ने कहा है कि वृक्षों में पीपल हूं। नीम और बरगद का पेड़। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि जिन जातकों की कुंडली में चंद्रमा की स्थिति कमजोर होती है, उस इंसान को कई तरह की परेशानियां हो सकती हैं। इसे मजबूत करने के लिए नीम और बरगद का पेड़ लगाकर उसकी पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपको मानसिक रोगों से भी छुटकारा मिल सकता है और मन में शांति बनी रहती है। और साथ ही नीम का पेड़ अनेक प्रकार की बीमारियों को भी खत्म कर देता है। तो ऐसे में नीम का पेड़ लगाना बहुत ही खास और बरकत वाला माना जाता है। गुलमोहर का पेड़। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगल ग्रह जहां हमें हिम्मत और पराक्रम देता है, तो वहीं शादी के लिए भी कुंडली में इसकी स्थिति को देखा जाता है। अगर किसी जातक की कुंडली में मंगल की स्थिति कमजोर है तो उसे मजबूत करने के लिए गुलमोहर और गेहूं के पौधे लगाएं और उसकी पूजा करें। ऐसा करने से लाभ होगा। साथ ही गुलमोहर का पेड़ घर में शांति और सुरक्षा भी बनाए रखता है। इससे आपके घर में बरकत बढ़ने लगती है और आपकी परेशानियां भी खत्म हो जाती हैं, क्योंकि गुलमोहर का पौधा बहुत ही खास माना जाता है। अपामार्ग का पौधा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुद्धि का कारक बुध ग्रह होता है। अगर किसी जातक की कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति कमजोर है तो उस व्यक्ति को अपने घर में अपामार्ग का पौधे लगाकर उसकी पूजा करना चाहिए। ऐसा करने से आपको फायदा जरूर होगा, क्योंकि ये पौधा बहुत ही चमत्कारी होता है और साथ हारी बीमारी में भी ये पौधा बहुत ही काम आता।
और इस पौधे से बहुत सी दवाइयां भी बनाई जाती हैं, तो आपको ये पौधा जरूर ही लगाना चाहिए।
hanumanji की पूजा के लिए मंगलवार का दिन सर्वोत्तम माना गया है। दिन विधि विधान से पूजा अर्चना कर हनुमान भक्त अपने आराध्य का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं और कई तरह के संकट से छुटकारा पा सकते हैं। मंगलवार के दिन hanumanji की पूजा करने से शनिदेव की भी कृपा बनी रहती है। कलयुग के देवता कहे जाने वाले बजरंगबली की पूजा और उपासना के लिए मंगलवार का दिन सर्वोत्तम माना गया है। भारतवर्ष में बहुत से लोग hanumanji को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार और शनिवार का व्रत करते हैं। मंगलवार का व्रत करना hanumanji के भक्तों के लिए बहुत लाभकारी होता है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में मंगल ग्रह कमजोर है तो ऐसे में उसे मंगलवार का व्रत रखना चाहिए। मंगलवार के व्रत से hanumanji प्रसन्न होकर संतान प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। इस दिन व्रत करने से शत्रुओं का नाश तो होता ही है, साथ ही शनि दोष से भी मुक्ति मिलती है। छतरपुर के रहने वाले पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने बताया है कि कैसे करें मंगलवार का व्रत और क्या है इसके क्या फायदे होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि अगर आप भी मंगलवार के व्रत करना चाहते हैं तो सबसे पहले उसकी पूजा विधि जान लेते हैं। व्रत पूजा विधि। मंगलवार का व्रत कोई भी व्यक्ति किसी भी महीने की शुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार के दिन से शुरू कर सकता है। इस व्रत को इक्कीस या पैंतालीस मंगलवार तक रखा जा सकता है। कई लोग तो इस व्रत को आजीवन भी रखते हैं। इस व्रत को करने के लिए मंगलवार के दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान आदि करके लाल रंग के वस्त्र धारण कर लें। इसके बाद घर के ईशान कोण में hanumanji के आसन के लिए चौकी रखें और इसमें hanumanji की मूर्ति या चित्र को स्थापित करें। ध्यान रखें, hanumanji भगवान राम के परम भक्त हैं, इसीलिए इनके साथ आप भगवान राम और माता सीता की मूर्ति या चित्र भी जरूर स्थापित करें। अब अपने हाथों में जल लेकर hanumanji का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लें और धूप दीप जलाकर भगवान राम और माता सीता की आराधना करें। इस पूजा में hanumanji को आप लाल रंग के पुष्प, वस्त्र, सिंदूर आदि चढ़ाएं। hanumanji को रुई में चमेली का तेल डालकर अर्पित करें। इसके बाद हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करें और hanumanji को गुड़ और चने का भोग लगाएं। मंगलवार व्रत करने का लाभ। मंगलवार का व्रत करने से hanumanji की कृपा और आशीर्वाद तो प्राप्त होता ही है, साथ ही कुंडली में मंगल से जुड़े जितने भी दोष होते हैं समाप्त हो जाते हैं। मंगलवार का व्रत करने वाले व्यक्ति को hanumanji सम्मान, साहस और शक्ति का आशीर्वाद देते हैं। जिन लोगों को संतान नहीं हो रही हो उन्हें hanumanji के आशीर्वाद से संतान की प्राप्ति होती है।